प्रिय मित्रों, एक बार फिर से आप सभी को जय मसीह की। हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं कि परमेश्वर इस चैनल के माध्यम से बहुत सारे लोगों तक अपने वचन को पहुंचा रहा है और हमारा यही प्रयास होता है कि आप बाइबल की सही शिक्षा को इस चैनल के माध्यम से प्राप्त कर सकें। और हम धन्यवाद करते हैं उन सभी सब्सक्राइबर्स का जो लगातार हमारी वीडियोस को देखते हैं और हमारे चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब किया है। और हम यही आशा करते हैं कि इसी प्रकार से ये चैनल आगे बढ़ने वाला हो सके और उन लोगों तक हमारी वीडियोस पहुंच सके जो अभी भी परमेश्वर के वचन को नहीं सुन पाए हैं। तो आज का जो महत्वपूर्ण वीडियो मैं बना रहा हूँ वो उन सभी सेवकों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है जो परमेश्वर के वचन का प्रचार अलग-अलग जगहों पर करते हैं और सुसमाचार की सेवा में उपस्थित हैं। और इस वीडियो के माध्यम से एक महत्वपूर्ण टॉपिक को मैं उन लोगों के लिए लेकर आया हूं। और आज का जो हमारा विषय है वो है कि susamachar प्रचार करते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है, या फिर हम इस बात को कह सकते हैं कि जब हम किसी के साथ सुसमाचार को प्रचार कर रहे हैं या फिर किसी नए व्यक्ति के साथ परमेश्वर के वचन को शेयर कर रहे हैं तो फिर हमें किन बातों का ख्याल रखने की आवश्यकता है ताकि हम उस तक परमेश्वर के वचन को अच्छे तरीके से पहुंचा सकें। तो इस वीडियो के अंदर मैं दस ऐसी बातें आपको बताऊंगा, जब आप सुसमाचार प्रचार करते हैं तो उन बातों को आप ज़रूर फॉलो करें ताकि आप परमेश्वर के वचन को लोगों तक सही तरीके से पहुंचा सके। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखना। यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इसी वक्त आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आने वाले समय में जो भी वीडियोस हम आपके लिए बनाते हैं वो आप तक ज़रूर पहुंचे। तो वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें। तो प्रिय मित्रों, जब आप किसी के साथ भी परमेश्वर के वचन को बांटते हैं या फिर सुसमाचार प्रचार करते हैं, उस समय में आपको इन दस बातों का ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आप इन दस बातों को अपने जीवन में फॉलो करेंगे तो आप सचमुच सही तरीके से लोगों तक सुसमाचार को पहुंचा सकते हैं। उसमें जो सबसे पहला पॉइंट आता है वो है we need to build the relationship with them. हमें उन लोगों के साथ जिनके साथ हम सुसमाचार प्रचार कर रहे हैं उनके साथ सबसे पहले हमें एक बहुत अच्छा रिलेशनशिप बिल्ड करने की आवश्यकता है। आप किसी भी व्यक्ति के साथ अगर मिलते हैं और अगर आप चाहते हैं कि आप उसके साथ सुसमाचार बांटें तो आपको सबसे पहले उसके साथ एक अच्छा रिलेशनशिप बिल्ड करने की आवश्यकता है। जब आप उसके साथ एक अच्छा रिश्ता बना लेंगे तो आप अपनी बात को अच्छे तरीके से उस तक पहुंचा सकते हैं। और यदि आप उसके साथ अच्छा रिलेशनशिप नहीं बना पाए हैं तो आपको थोड़ी सी कठिनाई होगी आपको परमेश्वर के वचन को उसके साथ बांटने में। तो सबसे पहले आपको क्या करने की ज़रूरत है, आपको उस व्यक्ति के साथ जिसके साथ आप susamachar प्रचार कर रहे हैं उसके साथ एक अच्छा रिलेशनशिप, एक अच्छा रिश्ता उसके साथ बनाइए ताकि वो आपकी बात को सुन सके। दूसरा जो पॉइंट आता है वो है टू नो हिम और हर प्रॉब्लम। हमें उस व्यक्ति की समस्या को सुनना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। वो क्या बात कह रहा है, उसकी क्या समस्या है, सबसे पहले हमें उसकी उस समस्या का हल करने की आवश्यकता है। अगर कोई व्यक्ति बीमार है और अगर हम उसको सुसमाचार प्रचार कर रहे हैं और उसको ये बोल रहे हैं कि आप Yeshu Masih पर विश्वास करो, आप उद्धार को प्राप्त करोगे, आपको मुक्ति मिलेगी, तो उस समय में उस व्यक्ति की जो सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकता है उसकी उस बीमारी से छुटकारा है। तो ऐसे समय में आप उसकी समस्या का समाधान करने की कोशिश करें। हाँ, आप ज़रूर उसके लिए प्रार्थना करें, उसको आश्वासन दें और यहाँ तक कि अगर आपसे कोई मदद होती है उस व्यक्ति के लिए, चाहे उसको हॉस्पिटल ले जाना है या फिर उसकी बीमारी में किसी भी प्रकार से आप उसकी सहायता करना चाहते हैं, तो आप उसकी ज़रूर सहायता करें। इसलिए आपको उसकी प्रॉब्लम को, उसकी समस्या को जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है उसमें आपको इन तीन चीज़ों को करना ज़रूरी है और वो है हियरिंग, लर्निंग एंड ऑब्जर्विंग। आपको उस व्यक्ति को सुनना है, उसकी बातों से बहुत सी बातों को सीखना है और तीसरी चीज आपको अवलोकन करने की आवश्यकता है। आपको ऑब्जर्व करना है कि उस व्यक्ति की सोच क्या है, वो किस प्रकार की विचारधारा को रखता है, वो किस चीज पर विश्वास करता है, उसका क्या मत है, वो किन तरह की चीजों को पसंद करता है। आपको बहुत सारी चीजों को उसकी बातों से सुनने की आवश्यकता है कि वो क्या आपको बता रहा है। उसके बाद आपको उन बातों से सीखना है कि आप उस व्यक्ति को सुनकर क्या-क्या चीज़ें समझ पाए हैं, क्या-क्या चीज़ें सीखे हैं, जिससे कि आप जब आप उसके साथ सुसमाचार प्रचार करते हैं तो आपको उसकी हर एक बात का ध्यान रहे कि उसको क्या चीज़ पसंद है, वो किस प्रकार का विश्वास रखता है, वो किस मत को फॉलो करता है, उसकी क्या विचारधारा है। आपको उन सारी चीज़ों को ऑब्जर्व करने की आवश्यकता है। तो उस व्यक्ति को जानने के लिए हमें उसको सुनना है, उस उससे बहुत सी बातों को सीखना है और उसको ऑब्जर्व करने की आवश्यकता है, उसका अवलोकन करने की ज़रूरत है ताकि हम उसको समझ सकें कि वो किस प्रकार का व्यक्ति है। तो ये तीन चीज़ें आपको इस थ्री पॉइंट में करने की आवश्यकता है। चौथी जो महत्वपूर्ण चीज है वो है to touch the point which can impress him. उस व्यक्ति के लिए आपको एक ऐसे बिंदु को छेड़ने की आवश्यकता है जो उसको प्रभावित करे हमसे या उसको इंप्रेस कर सके। अब वो कौन सी बातें हो सकती हैं, वो सारी बातें जब आप उसको सुनेंगे तो आप जान पाएंगे कि वो किन बातों से इंप्रेस हो सकता है। आप किस तरीके से प्रभु Yeshu Masih को उसको प्रेजेंट करें कि वो इंप्रेस हो जाए, वो इस बात को कहे कि Yeshu Masih के अलावा और कोई भी प्रभु नहीं है, या फिर वो खुद इस बात को कहे कि केवल उद्धार Yeshu Masih के द्वारा मिल सकता है। इसलिए आपको एक ऐसे बिंदु को टच करने की आवश्यकता है जो उस व्यक्ति के जीवन को टच कर सके। तो आप जब उसके साथ susamachar बांटते हैं तो इस बात को ज़रूर ध्यान रखें कि ऐसी कौन सी बात है जो उसके जीवन पर गहरा प्रभाव डाल सकती है। छठा महत्वपूर्ण पॉइंट जो है वो है आपको इन सारी बातों के बाद सुसमाचार को प्रचार करने की आवश्यकता है। अगर आप डायरेक्ट जाकर किसी व्यक्ति के साथ सुसमाचार प्रचार कर रहे हैं और अगर आपने उसके साथ रिलेशनशिप बिल्ड नहीं किया है या फिर आपने उसकी समस्या को नहीं जाना है, उसको नहीं सुना है, उसको ऑब्जर्व नहीं करा है, उसकी बातों से बहुत सारी बातें नहीं सीखी हैं, तो आपके लिए बड़ा मुश्किल होगा उसको सुसमाचार प्रचार करना और हो सकता है कि वो व्यक्ति आपको सुने भी नहीं। इसलिए सुसमाचार को प्रचार करने से पहले आपको इन पांच पॉइंट को अपने जीवन में करने की आवश्यकता है। जब छठे पॉइंट पर आते हैं आप तो आपको सुसमाचार प्रचार करने की आवश्यकता है। ये सच है कि बहुत सारी चीज़ों को हमें सिचुएशन को देखकर करने की आवश्यकता है, लेकिन फिर भी अगर इन पॉइंट्स को आप सुसमाचार प्रचार करने में लागू करने का प्रयास करेंगे तो आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। जब हम सुसमाचार प्रचार कर रहे होते हैं उसके बाद एक और महत्वपूर्ण चीज़ हमें करने की आवश्यकता है और वो सातवां पॉइंट है डिफेंस your faith. आपको अपने विश्वास का बचाव करना भी आना ज़रूरी है। आप नहीं जानते कि आपके विश्वास को लेकर वो व्यक्ति किस प्रकार का प्रश्न कर दे या फिर उसके पास कोई एक ऐसा नेगेटिव एग्जाम्पल है क्रिश्चियनिटी को लेकर जिसकी वजह से उसके माइंड में मसीहत के लिए एक गलत पिक्चर बनी हुई है, या हो सकता है कि उसके पास एक ऐसा प्रश्न हो जिसका उत्तर आप ना दे सकते हो। इसलिए आपको सबसे पहले आपको अपने आप को प्रिपेयर करने की आवश्यकता है अपने विश्वास का डिफेंस करने के लिए, अपने विश्वास का बचाव करने के लिए। तो जब हम सुसमाचार प्रचार करने के लिए जाते हैं तो हमारे पास उनके उत्तर होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं जो आपके सामने प्रश्न सामने वाले के सामने वाले के द्वारा आने वाला है। तो इसलिए आपको अपने विश्वास का बचाव करना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आठवां जो पॉइंट है वो हमारे व्यक्तिगत जीवन से संबंध रखता है। इसलिए आठवां जो पॉइंट है वो ये है, we need to share our own testimony. हमें अपनी खुद की टेस्टमनी यानी कि अपनी खुद की गवाही को उसके साथ बांटने की आवश्यकता है, क्योंकि आप जब अपने व्यक्तिगत जीवन में जो कार्य आपके जीवन में हुए हैं उसको उस व्यक्ति के साथ शेयर करेंगे तो वो व्यक्ति आपके जीवन की बातों को ज़्यादा सुनना पसंद करेगा, क्योंकि शायद हो सकता है उसने बाइबल को इतना नहीं जाना है या फिर उसके उसको बाइबल की नॉलेज इतनी नहीं है, लेकिन वो व्यक्ति आपको जानता है, वो आपके जीवन को जानता है। इसलिए आप अपनी टेस्टमनी ज़रूर उस व्यक्ति के साथ शेयर करें और उसको बताएं कि किस प्रकार से प्रभु ने आपके जीवन में कार्य किया है। नौवां जो पॉइंट है वो है aware him from false teaching. उस व्यक्ति को सावधान करने की आवश्यकता है गलत शिक्षाओं से, क्योंकि आज के समय में हमारे चारों ओर बहुत सी गलत शिक्षाएं फैलती जा रही हैं और लोग उनको ज़्यादा फॉलो कर रहे हैं। तो आपको सही शिक्षा और गलत शिक्षा में भी अंतर बताने की आवश्यकता है। जैसे जैसे आप सुसमाचार को प्रचार करेंगे तो आपको उसको अवेयर करने की ज़रूरत है कि कौन-कौन सी शिक्षाएं गलत हैं और किन शिक्षाओं को आपको फॉलो करने की आवश्यकता है। तो ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि जब हम सुसमाचार प्रचार करते हैं तो हमें उनको गलत शिक्षा से भी सावधान करने की आवश्यकता है। और दसवां जो महत्वपूर्ण पॉइंट है वो हमें इस बात को बताता है कि जब हम सुसमाचार प्रचार करते हैं तो हमें किसको प्रचार करने की आवश्यकता है। और जो वो दसवां पॉइंट मेरा है वो है क्राइस्ट सेंटर प्रीचिंग। मसीह हमारे सुसमाचार का केंद्र होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा ना हो कि केवल हम अपने ही विषय में बता रहे हैं लेकिन Yeshu Masih के बारे में हमने उसको बताया ही नहीं। हमें प्रभु Yeshu Masih को आधार बनाकर अपने सुसमाचार को उस व्यक्ति के साथ प्रचार करने की आवश्यकता है, क्योंकि हमारी टेस्टमनी उसको प्रभु के पास लाने में सहायता कर सकती है, लेकिन उसका जीवन Yeshu Masih के द्वारा ही बदल सकता है। इसलिए जब आप सुसमाचार प्रचार करते हैं तो आपको प्रभु Yeshu Masih को प्रचार करने की आवश्यकता है। अगर आप Yeshu Masih को वहां से हटा देते हैं तो उस व्यक्ति का जीवन नहीं बदल सकता। तो ये जो दस पॉइंट हैं, अगर आप इन दस बातों को अपने जीवन में फॉलो करेंगे और सुसमाचार प्रचार करते समय इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपको ज़रूर सहायता मिलेगी। हम आशा करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से आपको लाभ ज़रूर मिलेगा और जब आप परमेश्वर के वचन को लोगों तक बांटते हैं तो आपको उनको प्रचार करने में काफ़ी ज़्यादा सहायता इस वीडियो के माध्यम से मिल सकती है। यदि आपका कोई भी प्रार्थना का विषय है, आप कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी प्रार्थना को दे सकते हैं ताकि हम आप लोगों के लिए प्रार्थना कर सकें। और यदि कोई भी प्रश्न आपका है तो आप वो भी कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं ताकि हम आपके प्रश्न का उत्तर देने का प्रयास कर सकें। परमेश्वर आप सभी को बहुत आयत के साथ आशीष दे। Thank you.